नमस्कार में निकित और आप देख रहे हैं प्राइम म्यूस 24 आजकर के विग्यानिक युग में भी कुछ लोग अंध विश्वास के जान में फसकर भूत प्रेत और काले जादू पर विश्वास कर अपनी या फिर किसी और की जिन्दगी को खतरे में डाल देते हैं ऐसा ही ए देहदारी बाबा पर भी काला जादू कर उसे बिमार कर दिया है जिसकी वजह से उसका देहदारी बाबा बिस्तर पर बिमार पड़ा हुआ है और जब से उसने अपने पती को बांध कर रखा है उसका देहदारी बाबा ठीक हो रहा है वही जानकारी देते हुए महिला पती काला जादू जानता है और घर के सभी लोगों पर काला जादू किया हुआ है और इसलिए उसका बेटा उसके साथ जगरता रहता था लेकिन उसके पती ने काला जादू कर उसके बाबा को ही बिमार कर दिया जिसकी वज़े से उसका देहदारी बाबा आज बिस्तर पर बि कर देंग ना देना प्षुवाश कर दें लिग्राइबर देपिर पुष्पाइब प्रपार यू अद जादा ना बुद्वाईया लगदे तो रोज शाम नो मैं बुमार रोज शामनू पर मेरेकार वह अपुर्शन पर पुर्शन भी मतलब इसे तरह उना ने बार पादा ने लक्षमी के पती श्रवन ने बताया कि उसकी पत्नी अंधिवश्वास के जान में फस चुकी है वह कोई जादू टोना नहीं जानता और जिस बाबा का उसकी पत्नी नाम ले रही है उसने उसे कुछ नहीं किया उसे नहीं पता कि वह कैसे बिमार हुआ इसलिए उसके जला प्रशासन से मांग है कि वह उसे चड़वाया जाए आप प्रशासन संग्ध का कहना है कि जादू आप गरीब आद मी रख्षा चला डाला वह उसे नहीं कीता माराज नहीं पता मैं कितना गर सकता जातू तोना वहीं इस मामले में तर्क शील सोसाइटिए के प्रधांतर लोचन सिंग का कहना है कि जादू टोना भूत परेज जैसी कोई चीज नहीं होती यह दोनों मांसिक रोगी है हमारी सुसाइटिएन के पास जाकर इस बंदक वनिव्यक्ति को छुडवाकर दोनों मांसिक रोगियों का इलाज करवाएगी साधे स्माज दे विच उह जी आफिल्मा यह जी सीरियल ति इह जी आखवती तान्व कहानिया सुन सुनके साधे स्माज जड़ाय मांसिक को रोगी हो रहा है और उस मान से को रोगी दी ततर करके इस जिक नमाहूं दियाने एस वर यह बंदा ठीक है जिन संगला जबन्या है अगर यह ज्यादा देर तक इससे तरह रहेगा ते इस सच मच पागल हो सकदा ते असी तरक्षीर सुसाइटी वेलों यह चैलंज कर दिया है कि यह बंदा ठीक हो सकदा असी उनु बिल्कुल अजाज करांगे असी दोना दा हिलाज करांगे दोना तेंगे सुझा आ दिये के इननु ए ठीक हो सकदा बिल्कुल पर शर्ते के कारवाले ते जिला परसाखन सा डश सही हो देवे तांगे ओ कोई तार मरत ता ओरते कोई ओजी गलना होए यह प्राइम नीज 24 के लिए जदिंदर कुंडर की रिपोर्ट